तो क्या Friends, आप भी एक प्रोफेशनल वीडियो एडिट करना चाहते हो, वो भी अपने मोबाइल से, तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना इस वीडियो को, क्योंकि आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ Friends आपको कि आप कैसे एडिट कर सकते हो बहुत ही बढ़िया वीडियो, वो भी kinemaster Pro से। kinemaster पर तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, पर आज हम बात करने वाले हैं kinemaster Pro से video kaise edit kare. तो वीडियो में बने रहना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, और अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से इस वीडियो को कर दो लाइक। तो शुरू कर देते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए। तो Friends, मैं kinemaster Pro की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके डाउनलोड कर लेना आप kinemaster Pro को। तो जब आप ओपन कर लोगे डाउनलोड करके सिंपली, तो आपको प्लस पे क्लिक करना है। और जो अगर आप यूट्यूब के लिए वीडियो बनाते हो तो सोलह रेशियो नाइन, और जो अगर आप इंस्टाग्राम के लिए बनाते हो तो नौ रेशियो सोलह, और जो अगर आप फेसबुक के लिए बनाते हो तो वन रेशियो वन। तो मैं सिंपली यूट्यूब वाला चूज़ कर लेता हूँ। यहाँ से आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ से कोई वीडियो सेलेक्ट करनी होगी, जैसे कि मैं अभी कैमरा में जाके सेलेक्ट कर लेता हूँ ये वाली वीडियो। और जो अगर नहीं आता है, ब्लैक काला काला सा आ जाता है, तो मीडिया पे क्लिक करना और वीडियो सेलेक्ट कर लेना। तो जैसे कि शुरुआत का सीन मेरा बेकार होता है, मैं मोबाइल रखता हूँ और थोड़ा सा आता हूँ और रेडी वेडी होता हूँ वीडियो के लिए। तो फिर जैसे कि इतना सीन बेकार है, तो इस पर एक बार आपको क्लिक करना है और ये जो कैंची का सिंबल नज़र आ रहा है उस पर क्लिक करना है एक बार। उस पर क्लिक करोगे तो उसके बाद आपको यहाँ से लेफ़्ट साइड का काटना है या फिर राइट साइड का। तो ये तो लेफ़्ट साइड है, जो बेकार हिस्सा है वो लेफ़्ट साइड है, तो लेफ़्ट साइड पे क्लिक करूँगा तो इतना सीन कट गया है, आप खुद देख सकते होगे। तो Friends देख सकते होगे आप ये, तो वीडियो यहाँ से शुरू होगी। अब मेन एडिटिंग की बात कर लेते हैं। जैसे कि आप बनाते हो बढ़िया वीडियो, कैमरा कैमरा दिखाते हो, कैमरा में शक्ल दिखाते हो मतलब अपनी, तो आप इस पर क्लिक करना और नीचे आना एडजस्टमेंट में। तो एडजस्टमेंट में आपको आपको ब्राइटनेस पाँच या छः रखनी है, और यहाँ पे वाइब्रेंस का जो ऑप्शन नज़र आ रहा है आपको इसे साठ पे रखना है या फिर पचपन पे रख सकते हैं, और हाईलाइट्स को आपको पच्चीस या तीस पे रखना है। और बस फिर ये करने के बाद आप देख सकते होगे वीडियो में अलग ही लुक आ चुका है, आप खुद देख सकते होगे Friends. और जो अगर वीडियो में आपकी वॉल्यूम कम है तो आप एक बार इस पर क्लिक करो और वॉल्यूम वाले पे क्लिक करो और इसे फुल कर दो, तो वॉल्यूम आपकी ज़्यादा हो जाएगी। और जो अगर आप तब भी कम आ रही है तो इस पर क्लिक करो और नीचे आना है आपको थोड़ा सा, यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा होगा वॉल्यूम इनवेलोप, इस पर क्लिक करना है, इसे बढ़ा लेना फुल। और यहाँ जो जहाँ वीडियो ख़त्म हो रही है वहाँ पे आके आपको फिर से इसे ऊपर कर लेना है। तो वीडियो में बहुत वॉल्यूम हो जाएगी, आप देख सकते होगे यहाँ पे साइड में, लेफ़्ट साइड में कि कितने ऊपर तक उठ रहे हैं लिरिक्स।
तो ऐसे करते हैं। और जो अगर वीडियो की जो आवाज़ है आपको या मोटी करनी है या फिर पतली करनी है तो पिंच वाले को इधर लेफ़्ट साइड में ले जाओगे Friends माइनस में, तो आपकी आवाज़ मोटी होगी, और जो अगर आप राइट साइड में ले जाओगे तो आपकी आवाज़ पतली होगी उतनी ही। और ऑटो वॉल्यूम का ऑप्शन इनेबल कर दोगे, मतलब जहाँ पे आपकी आवाज़ थोड़ी कम होगी वहाँ पे अपने आप डिटेक्ट करके फुल कर देगा। तो ये ऑप्शन भी इनेबल करना चाहो तो कर सकते हो। और जो अगर आपको वीडियो की आवाज़ को म्यूट रखना है तो आप इस पर एक बार क्लिक कर देना तो ये म्यूट हो जाएगी Friends. Friends आपको बीच में से वीडियो के कुछ काटना हो, जैसे कि अभी मैं यहाँ पे ले आता हूँ, यहाँ पे इतना सीन बेकार है, जिससे कि यहाँ पे प्ले करा, हाँ यहाँ से मैंने गलत चीज़ बोलना स्टार्ट करी, तो इस पर आपको एक बार क्लिक करना है और पेंसिल वाले पे क्लिक करना है और स्प्लिट कर देना है। तो यहाँ से मैंने स्टार्ट करा Friends और यहाँ पे मैंने ख़त्म कर दिया जो बेकार चीज़ बोल रहा हूँ मैं, मतलब जो गलत निकल जाता है मुंह से या फिर आपने जो समझाने की कोशिश कर रहे हो वो मुंह से गलती से कुछ भी निकल जाता है, तो आप इस पर क्लिक करना है एक बार। और ये करने के बाद आपको लेफ़्ट साइड काटना हो या फिर राइट साइड में काट देना है आपको यहाँ से। तो मैं लेफ़्ट साइड काट देता हूँ सिंपली, लेफ़्ट साइड का हिस्सा बीच का बेकार है, काट दूंगा तो इतना ही सीन कटेगा, ये नहीं है कि पूरा लेफ़्ट साइड कट जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने इसलिए स्प्लिट करा था, मतलब यहाँ से वीडियो का पार्ट अलग हो जाता है। अब आप जैसे कि इंट्रो लगाना चाहते हो बीच में, तब आप क्या करोगे Friends, अब इसको भी बता देता हूँ आपको क्या करना है। इस पर क्लिक करना है अपनी वीडियो पे और पेंसिल वाले पे क्लिक करना है और सबसे जो नीचे ऑप्शन दिख रहा है आपको split and insert freeze frame, आपको इस पर क्लिक कर देना है एक बार। अच्छा यहाँ इस पर क्लिक कर दोगे Friends तो यहाँ पे आपको आना है, यहाँ पे, यहाँ से स्प्लिट हुआ है, यहाँ पे आना है आपको एक बार और लेयर में जाना है Friends और फिर मीडिया में जाना है और फिर यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है अपना इंट्रो। तो जैसे कि मैं अभी सेलेक्ट कर लेता हूँ इंट्रो अपना, हाँ तो Friends मेरा इंट्रो ये आ गया। अब आपको इस पर क्लिक करना है एक बार और इसे फुल साइज़ कर देना है। तो फुल साइज़ कर दोगे ना Friends तो ये हो जाएगा अच्छे से, देख सकते होगे आप खुद कितना बढ़िया हो गया है ये। पर हाँ एक कमी है अभी, इतना हिस्सा जो मैंने लिखा है यहाँ पे बोलूँगा तो यहाँ पे तो कोई भी लिरिक्स नहीं उठेंगे मेरी वीडियो के, पर जैसे ही यहाँ पे आया तो यहाँ पे ये चीज़ ख़त्म हो रही है, तो आपको फिर से इस पर एक बार क्लिक करना है यहीं पे और पेंसिल वाले पे क्लिक करना है, मतलब सॉरी कैंची वाले पे, और स्प्लिट एड फिर से कर देना है इस ये ऑप्शन इनेबल। तो ये बिल्कुल परफेक्ट बैठ रहा है, आप खुद देख सकते होगे और लग जाएगा मतलब। अब फिर आप यहाँ से बोलना भी स्टार्ट कर दोगे Friends, कितना बढ़िया ऑप्शन है। अब आपको जो अगर लास्ट में कुछ लगाना है तो मीडिया पे जाना, लास्ट में जो अगर आपको कुछ लगाना है तो ये जो चीज़ है इसे साइड में जाना है, बिल्कुल साइड में जहाँ पे कुछ भी ना हो, तब मीडिया पे करना है Friends आपको, तब मीडिया पे करना है और अपना यहाँ से आउटरो सेलेक्ट कर लेना है। तो आउटरो सेलेक्ट कर लेना है आपको ऐसे, जहाँ पे वीडियो एंड करते हो वहाँ पे आपकी जैसे कि कुछ खराबी आ जाए तो क्या करोगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे बोला तो ये चीज़ इतनी ख़राब हो गई, जैसे कि तो इतनी चीज़ ख़राब है तो मैं इतनी चीज़ इस पर क्लिक करूँगा Friends एक बार। इस इस बार मैं राइट साइड का काट रहा हूँ, ट्रिम कर रहा हूँ, तो राइट वाले पे क्लिक कर दूंगा तो राइट वाला हिस्सा कट जाएगा। तो ऐसे करते हैं। अब आपको जो अगर लोगो लगाना हो अपनी वीडियो में या फिर कुछ और लगाना हो, फोटो लगानी हो, कुछ भी लगाना हो, वीडियो लगानी हो, तो लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है। पर वीडियो जो आपकी है यहाँ पे मीडिया वाली है वो भी साथ साथ चलती रहेगी। तो यहाँ से मैं अभी लगा लेता हूँ अपना लोगो सिंपली, और जैसे छोटा कर सकते हो आप जहाँ से, जैसे कि मैं करके दिखा रहा हूँ आपको, ऐसे ऐसे छोटा कर सकते हो, इतना छोटा आपको लगा देना है यहाँ पे Friends. और इसका एनिमेशन कैसे क्रिएट करना है, इन एनिमेशन मतलब जब ये शुरू होगा वीडियो तो ये कैसे स्टाइल में आए, तो साइड अप कर देता हूँ मैं इसका, यहाँ पे बढ़ा देता हूँ इतना, धीरे धीरे करके आएगा। अब मैं आउट एनिमेशन भी लगा लेता हूँ, आउट एनिमेशन जैसे कि मैं लगा लेता हूँ अभी साइड डाउन। तो Friends जब वीडियो ख़त्म होगी तब ये स्टाइल में ऐसे जाएगा। अब ओवरऑल एनिमेशन का मतलब जब पूरी वीडियो में ये जो लगाऊंगा मैं ये लोगो, वो कैसे स्टाइल में रहेगा पूरी वीडियो में। तो जैसे कि फ्लिकर, तो Friends ऐसे ऐसे रहेगा पूरी वीडियो में हिस्सा। और पल्स भी कर, जिटर कर सकते हो, देखो ऐसे ऐसे होगा पूरी वीडियो में। अभी प्ले करके दिखा देता हूँ, ये देख सकते होगे आप, ये देखो Friends कितने स्टाइल में आ रहा है, पर ये मुझे ज़्यादा बढ़िया नहीं लग रहा, बेकार सा लग रहा है। तो मैं ओवरऑल एनिमेशन में आऊँगा, चेंज कर सकते हो यहाँ से आप, आप रेन कर सकते हो। तो Friends ये देखो बारिश हो रही है पूरी वीडियो में, ऐसा भी कर सकते हो Friends kinemaster pro से। अब काउंटर क्लॉकवाइज भी देखो Friends पूरी वीडियो में ऐसे नचता रहेगा ये, और क्लॉकवाइज भी कर सकते हो, ऐसे ऐसे करके नचता रहेगा। पर मेरे को इन सबसे में से बढ़िया यही लग रहा है। ये देखो ये भी कितना बढ़िया शानदार, बिल्कुल मेरे को यही बढ़िया लग रहा है। तो मैं इसे पूरी वीडियो के हिसाब से कर लेता हूँ। तो आपको ऐसे ऐसे बढ़ाना है जैसे मैं बढ़ा रहा हूँ इसे। तो यहाँ तक है मेरी वीडियो। तो Friends यहाँ तक कितना बढ़िया जम चुका है, आप खुद देख सकते हो। अब मैं जैसे प्ले करके दिखाता हूँ आपको, तो शुरुआत में एनिमेशन ऐसे स्टाइल से आया और देखो पूरी वीडियो में कितना आसान बढ़िया सा हो रहा है ये। अब मैं ले जाता हूँ आपको साइड में, यहाँ पे एंड आ चुका है तो वीडियो मतलब मेरी वीडियो का। तो ये देखो स्टाइल में नीचे गया ये। तो आप ऐसे लगाना है आपको, ऐसे ही सब कुछ करना है Friends आपको। अगर आपको कुछ कॉपी करना हो तो आप इसी वाली लेयर पे क्लिक करोगे, नीचे जो लेयर है ये, और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा ये वाला। अब आपको यहाँ पे डुप्लीकेट कर देना है, तो मतलब ये यही पूरा एक और नीचे क्रिएट हो जाएगा। तो Friends ऐसे आपको करना है। और जो अगर आप स्टेटस बनाते हो ब्लैक स्क्रीन का, तो सबसे नीचे जाना है, जो ब्लैक स्क्रीन लेते हो ना, जैसे कि ब्लेंडिंग वाले पे जाना है आपको। जो अगर आप ब्लैक स्क्रीन का स्टेटस बनाते हो तो यहाँ से आपको सारे ऑप्शन चूज़ कर कर करके देख लेने कौन सा बढ़िया फिट हो रहा है आपकी उस ब्लैक स्क्रीन पर, वो अपने हिसाब से आपको डिसाइड कर लेना। ओवरऑल पे क्लिक करोगे तो उसकी कैपेसिटी घटा बढ़ा के देख लेना, और फिर उसके बाद मल्टीप्लाई पे क्लिक करना और चाहे उसकी कैपेसिटी घटा बढ़ा के देख लेना। तो आपको ऐसे करना, और अगर जब फिट बैठ जाए तब आप डन कर देना। तो आपको ऐसे करना है Friends. और अगर आप इसकी भी एडजस्टमेंट करना चाहो, जैसे कि मैंने अभी वीडियो की करी थी, तो यहाँ से एडजस्टमेंट पे क्लिक करना है आपको। यहाँ से ब्राइटनेस इतनी बढ़ा सकते हो, जैसे कि देख सकते हो वाइब्रेंस, ये ये देखो वाइब्रेंस इतना बढ़िया, कितना बढ़िया लग रहा है ये।
तो देख सकते हो हाईलाइट कर देता हूँ अभी, जैसे कि देखो Friends, पर इस पर बढ़िया जम नहीं रहा तो फिर मैं इसे जीरो पर कर देता हूँ। तो आपको ऐसे करना है ये सब सिस्टम। अब आगे बात कर लेते हैं। अब जो अगर आपको वीडियो की स्पीड घटा बढ़ानी है तो आपको स्पीड वाले पे क्लिक करना है वीडियो पे आके। यहाँ पे आप पॉइंटों में स्पीड घटा बढ़ा सकते हो Friends. मीडिया में जो अगर आप एडिट करोगे, मतलब सॉरी गैलरी में, तो वहाँ पे आपको डायरेक्ट ज़्यादा बढ़ जाएगी या फिर ज़्यादा कम हो जाएगी, पर यहाँ पे पॉइंट वाइज काम होता है। तो आपको ऐसे कर देना है तो ये आपकी पॉइंट में बढ़ेगी, मतलब हल्की हल्की बढ़ाना चाहो, हल्की हल्की तेज़ करना चाहो तो यहाँ से कर सकते हो। जो अगर Friends आपको वीडियो में बिल्कुल स्टाइलिश देना है तो एक और बता देता हूँ, अपनी वीडियो पे क्लिक करना, यहाँ वाले पे क्लिक कर देना, आपको जो ऑप्शन बताया मैंने अभी। अब आपको बताना है, बताता हूँ अभी मैं क्या करना है। तो Friends आपको थोड़ा जूम करना है और एंड पोजीशन वाले पे क्लिक करना है और वहाँ पे आपको थोड़ा जूम आउट कर देना है। तो अब यहाँ पे आप देखना है इसके नतीजे। तो Friends स्टार्ट करता हूँ वीडियो। तो Friends देखो ये जूम आउट हो रही है मेरी वीडियो, बिल्कुल अलग ही एनिमेशन क्रिएट हो रहा है Friends. ये देख सकते हो कितना बढ़िया हो रहा है एनिमेशन ये। तो Friends कितना बढ़िया बताया है Friends. तो इसी बात पे वीडियो कर दो लाइक और चैनल पर ना तो फिर से कह रहा हूँ चैनल को कर दो सब्सक्राइब, क्योंकि YouTube tips, gaming और एडिटिंग वीडियोस में हमेशा लाता रहता हूँ इसी चैनल पे। अब बना रहता हूँ अगली बात। यहाँ से जो अगर आपको रोटेट करनी हो, क्या नाम है रोटेट, तो ऐसे देखो ये रोटेट कर सकते हो, ऐसे रोटेट कर सकते हो, ऐसे कर सकते हो, तो वो आपको अपने हिसाब से चूज़ करना है Friends. तो इसे मैं भी सही कर लेता हूँ। तो Friends सही हो चुका है। अब यहाँ से आप ऐसे भी कर सकते हो देखो, तो वो आपकी मर्ज़ी है, आपको करना है कि नहीं करना है। यहाँ पे आना है आपको और यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा आपको अब वॉइस चेंजर। वॉइस चेंजर में मतलब यहाँ से एलियन जैसी, चिंपक जैसी, चौरस जैसी, डेथ मेंटल डीप, मतलब गहरी आवाज़ हो जाएगी आपकी। और, और अब मैं एक और बार बता देता हूँ आपको, ईक्यू जो ऑप्शन दिख रहा है ईक्यू, तो इसमें आप एएम रेडियो जैसी बेस बूस्टर, आपको बेस बूस्टर ही रखनी चाहिए Friends मेरे हिसाब से, इससे थोड़ा नॉइज़ भी कम हो जाता है और आपकी आवाज़ भी बहुत बढ़िया आती है। अब डन कर देना आप सिंपली। और अब मैं बताता हूँ आपको, यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा रिवर्ब, इस पर क्लिक करना। यहाँ पे आप बाथरूम जैसी आवाज़ आएगी, ऐसा लगेगा कि आप बाथरूम में से बोल रहे हो। और केव वन मतलब ऐसा लगेगा गुफा में से बोल रहे हो आप, चर्च में से बोल रहे हो ऐसा लगेगा, इको रूम से बोल रहे हो। तो यहाँ पर आपको स्टूडियो कर देना है Friends, आपकी आवाज़ बहुत बढ़िया हो जाएगी। अब मैं अलग बात अब बता देता हूँ कलर फिल्टर्स। यहाँ से कलर फिल्टर्स मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आप बेसिक ही देख लो, ये वार्म यहाँ से देख सकते हो एच डी वाले, ये देखो इसकी कैपेसिटी घटा बढ़ा सकते हो आप अपने हिसाब से देख सकते हो ये।
घटा बढ़ा सकते हो आप अपने हिसाब से। देखो ये, तो आप इसे घटा भी बढ़ा सकते हो कैपेसिटी को अपने हिसाब से Friends. तो आपको ऐसे ही करने हैं Friends. तो मैं यहाँ से आप बॉडी वॉडी ले सकते हो, प्रीमियम वाली ही है ये। अब आप इस पर क्लिक करके और, और सेटिंग्स बता देता हूँ आपको मैं। जैसे कि नीचे आओगे और लिखा होगा एक विग्नेट, ये तो एडिटिंग में आपको पता ही होगा, मतलब थोड़ा सा चारों तरफ से अंधेरा आ जाएगा, तो आप करना चाहो तो कर सकते हो Friends. तो मैं नहीं करूँगा फ़िलहाल तो। अब आपको बताता हूँ बहुत ही बढ़िया चीज़, क्लिप ग्राफिक्स। यहाँ पे आप देख सकते होगे ये वीडियो स्टार्ट होगी Friends आपकी, तो स्टाइलिश में स्टार्ट होगी, देखना अभी। ये देखो Friends, ये एकदम से अलग ही लुक आया वीडियो में। और क्लिप ग्राफिक्स में देख सकते हो कि यहाँ पे आप ये पूरी वीडियो में आपके जहाँ चाहो वहाँ तक ये इफेक्ट लागू होगा। ये देखो बारिश ही होगी स्टार्स की। यहाँ से आप कुछ लिख भी सकते हैं, जैसे कि मैं लिख देता हूँ please subscribe my channel, please subscribe our channel. उसके बाद आपको छोटा ये दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कर देना। यहाँ से आप राइटिंग भी चूज़ कर सकते हो, बहुत सारी हैं, अब आप देख सकते होगे ये इतनी सारी हैं। लैटिन में जाके आप देख सकते होगे, और यहाँ पे राइटिंग्स आ गई हैं इसमें, तो, तो आप अपने हिसाब से ऐसे कर सकते हो। जैसे कि मैं भी यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ ये वाली राइटिंग और ओके कर देता हूँ Friends. तो Friends देखो ये ऐसे स्टाइलिश में लिख के आएगा। यहाँ से आप दूसरा चीज़ लिए देखो, ये स्टार्टिंग में Friends कितना बढ़िया एनिमेशन होगा। अब आपको और एनिमेशन बता देता हूँ, जैसे कि है यहाँ पे एसेंशियल, तो देख सकते हो कि ये, ये वाला इफेक्ट्स ऐसे होगा Friends. यहाँ से आप लिख दोगे तो ये प्लीज़ सब्सक्राइब our channel ऐसे लिख के आएगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel ऐसे लिख के आएगा यहाँ पे, ऐसे करके ऐसे ऐसे एनिमेशंस में आएगा Friends. यहाँ से तो बहुत ही बढ़िया लगता है Friends, ये देख सकते होगे प्लीज़ सब्सक्राइब our channel कितना बढ़िया से आ रहा है Friends. और ये देखना अभी ये वाला, ये देखो ऐसे करके आया, ये देखो Friends कितना बढ़िया से आया। तो Friends यहाँ पे सारे हैं, इतने सारे बढ़िया बढ़िया, आपको ये सभी ऐसे करके स्टार्टिंग में लगा सकते हो या फिर बीच में लगा सकते हो। जब आप बोलो सब्सक्राइब our channel तो लिख भी देना स्टाइलिश में, बढ़िया हो जाएगा, तो वो आपकी मर्जी है Friends. और यहाँ पे बेसिक एंड टाइटल दिखाता हूँ, जैसे कि देख सकते हो कि ये प्लीज़ सब्सक्राइब अलग ही लुक दे के आया, देखो पी अब बिल्कुल अलग लिख के आया है। और Friends ये देखना भी, ये देखो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel और नीचे दूसरा टाइटल डालना होगा आपको। अब ये वाला इफेक्ट्स देख लो Friends, ये ये वाला इफेक्ट्स है, डिस्क्रिप्शन आप लिखना चाहो कॉपीराइट वॉपीराइट के बारे में, ये कॉपी मत करना मेरे वीडियो को। और ये देखो Friends कितना गजब लिख के आया, आप ध्यान से देखना फिर से भी।
ये देखना फ्रेंड्स अभी ध्यान से, ये देखो फ्रेंड्स अलग ही बिल्कुल लुक, अलग ही। यहाँ से आप टाइटल डाल देना सेकंड लाइन का भी, तो अलग ही लुक आएगा फ्रेंड्स। इतनी बढ़िया एडिटिंग कर सकते हो आप kinemaster Pro से। और फ्रेंड्स एक और बात आपको बता देता हूँ कि जैसे कि आप ग्रीन स्क्रीन या फिर आप कोई भी कलर होता है, जैसे कि आप कैमरा से शूट करते हो और आपका दीवार का कलर ब्लैक है या कोई भी कलर हो, पर सिंगल कलर होना चाहिए। लेयर में जाओ और उसी फाइल को ले लो। तो जैसे कि मैं भी ले लेता हूँ डाउनलोड में जाके ये, ये ग्रीन स्क्रीन, तो मैंने तो ये ग्रीन स्क्रीन ली है। जो अगर आप कोई सिंगल कलर मतलब वीडियो बनाते हो कैमरा से, कैमरा से जो अगर वीडियो बनाते हो तो आपके पीछे कोई दीवार का कलर होता है, देखते होगे आप, जैसे कि नीला हो गया, लाल हो गया, कोई सा भी कलर हो, तो आप उस फाइल को जो ले लोगे लेयर में जाके, तो उस पर एक बार क्लिक करना और नीचे आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा क्रोमा की, तो इस पर क्लिक करोगे तो इनेबल कर दोगे तो ये ग्रीन स्क्रीन हट गई फ्रेंड्स। जो अगर आप दीवार का कलर हटाना चाहो तो हट जाएगा और आप कोई और फोटो लगाना चाहो तो वो लग जाएगी फ्रेंड्स, वो आपकी मर्ज़ी पर डिपेंड करता है। यहाँ से आप ग्रीन स्क्रीन ईजीली हटा सकते हो और कोई सिंगल कलर भी इजीली हटा सकते हो फ्रेंड्स। जो अगर आप यहाँ पे बीच में रिकॉर्ड करना चाहो तो आप वॉइस पे क्लिक करना, एलो कर देना, तो यहाँ से आप रिकॉर्ड कर सकते हो। यहाँ से लिरिक्स ऊपर उठ रहे हैं क्योंकि मैं भी बोल रहा हूँ। स्टार्ट कर दोगे फ्रेंड्स यहाँ से, जैसे कि बीच में आपको कुछ बोलना है तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं बोले जा रहा हूँ तो यहाँ पे हो गया और स्टॉप कर दूंगा तो ये इतना जो मैंने बोला है अभी ये इस ऑडियो में लग जाएगा। और यहाँ से डिलीट करना चाहो कोई भी चीज़ तो एक बार उस पर क्लिक करना और यहाँ पे आप साइड में देख रहे हो कि डिलीट का आइकन, उस पर क्लिक कर दोगे डिलीट हो जाएगा फ्रेंड्स। अब आपको मैं एक और चीज़ बता देता हूँ, कोई ऑडियो लेना हो बैकग्राउंड म्यूजिक या फिर म्यूजिक, तो ऑडियो लेना और यहाँ से बहुत सारे ऑडियो मिल जाएंगे, आप ले सकते हो। और प्लस पे कर दूँगा तो यहाँ पे आ जाएगा, तो मैं डिलीट कर देता हूँ सिंपली इसे। तो आपको ऐसे करने हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अब लेयर पे जाके बता देता हूँ, यहाँ से टेक्स्ट लिख देना, जैसे टेक्स्ट कोई लिखना चाहो वीडियो में तो वो लिख देना है आपको। तो जैसे कि मैं भी लिख के दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने लिख दिया Double Genius In tech। अब इसकी राइटिंग कर लेता हूँ मोटा और इसको कर देता हूँ ब्लैक, या फिर आप कोई सा भी कलर चूज़ करना चाहो तो कर सकते हो। तो मैं ब्लैक कर देता हूँ सिंपली। और ए वाली राइटिंग में जाके आप कोई सी भी राइटिंग चूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैं ये वाली चूज़ कर लेता हूँ तो कितना अलग ही लुक आ गया। इसमें भी आप एनिमेशन दे सकते हो अपने हिसाब से, यहाँ की कैपेसिटी भी देख सकते हो कितनी बड़ा घटा बढ़ सकते हो। ये देखो हल्का हल्का घटता ही जा रहा है, तो फिर मैं फुल रखूँगा इसे सिंपली। और इसमें आप देखो नीचे जाके अभी एनिमेशन के बारे में बता ही दिया मैंने आपको। यहाँ पे आउटलाइन ऐसे कर दोगे फ्रेंड्स, और यहाँ से कलर चूज़ कर लेना कोई बढ़िया सा, जैसे कि मैं ये वाला चूज़ कर लेता हूँ। तो ये देखो ये इतना बढ़िया आ गया है फ्रेंड्स, यहाँ पे एक अलग ही ग्लो आ गया है, आप खुद देख सकते हो ये यहाँ पे। तो आप यहाँ से कोई और कलर भी चूज़ कर सकते हो आउटलाइन में। और शेडो मतलब रिफ्लेक्ट करें, अभी देखना यहाँ से कलर चूज़ करके दिखाता हूँ ग्रीन। तो फ्रेंड्स देखना ग्रीन का शेडो आ चुका है। अगर फुल कर दोगे तो नीचे हल्का हल्का ग्रीन ग्रीन आ रहा है, आप खुद देख सकते होगे। यहाँ से डन कर दोगे तो क्या अलग ही लुक देगा ये। अब नीचे जाना थोड़ा सा आपको, और आपको ग्लो का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, उस पर क्लिक कर देना। तो मैं पीले रखूँगा, इसकी थोड़ी कैपेसिटी बढ़ा लेता हूँ, कैपेसिटी। और देख सकते हो कोई अलग ही लुक आ गया। आपको टेक्स्ट ऐसे हिसाब से डिज़ाइन कर देना है। और बैकग्राउंड भी कलर ऐड कर सकते हो, जैसे कि इसमें मैं चूज़ कर लेता हूँ ग्रीन और डन कर देता हूँ। तो बैकग्राउंड आ चुका है ये तो फुल्ली। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हो कि पूरा जगह ले लेगा। तो आपको ऐसे ही लगाने हैं फ्रेंड्स, ठीक है। आप इसका एनिमेशन भी दे सकते हो, जो अगर ड्रैग करना है तो यहाँ पे ड्रैग भी कर सकते हो, इसे यहाँ यहाँ पे लाना हो, ये चीज़ यहाँ पे लानी हो तो ड्रैग भी कर सकते हो फ्रेंड्स। तो मैंने डिलीट भी करना बता ही दिया फ्रेंड्स आपको। और जो अगर आप नेट्स का भी इस्तेमाल करके यूज़ करना चाहो तो जैसे कि मैं नेट ओपन करता हूँ सिंपली, और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ये वाला, इस पर क्लिक कर देना फ्रेंड्स kinemaster एसेस्ट स्टोर में, और इफेक्ट्स में जाना है आपको। यहाँ से बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे आपको, बहुत सारे। यहाँ से डाउनलोड कर लेना, प्रीमियम मांगेंगे पर कोई दिक्कत ही नहीं है, डाउनलोड करोगे सिंपली। जैसे कि मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, इंस्टॉलिंग इंस्टॉलिंग हो रहा है, इंस्टॉल हो चुका है फ्रेंड्स। अब जाओगे लेयर में और जाओगे इफेक्ट में, तो ये डाउनलोड हो गया, आप खुद देख सकते हो ये। तो देखना ये इफेक्ट कैसा आएगा, अभी अलग ही लुक देगा ये। बहुत सारे अच्छे अच्छे इफेक्ट हैं, तो मैंने आपको एक बताया है बस खाली। तो ये इसमें वीडियो ऐसे आएगी, बिल्कुल अलग ही लुक देगा ये। आप इसकी कैपेसिटी भी घटा विटा भी सकते हो यहाँ से जाके। तो आप ऐसे करनी है आपको, ठीक है, वीडियो एडिट। अब मैं बता देता हूँ आपको एक और चीज़, लेयर में जाना है आपको, और अभी जैसे कि हैंड राइटिंग, यहाँ से आप खुद लिख सकते हो, जैसे कि ये देखो, तो मैं जैसे कि नहीं लिखूँगा, मैं ऐसे बैक कर दूँगा। और जो अगर फ्रेंड्स आपसे कोई गलती हो जाती है तो आप इस वाले पे क्लिक कर देना जिस पे मैंने क्लिक किया ये, तो ये चीज़ हट गई देखो फ्रेंड्स। और बैक कर दोगे तो फिर से ये चीज़ हट जाएगी, जो मैंने एडिट करी है वो चीज़ भी हटती जाएगी धीरे धीरे। और इस पर कर दोगे तो वापस से वही चीज़ आ जाएगी, इस पर कर दोगे हट जाएगी। तो आपको ऐसे करना है फ्रेंड्स। अब जैसे कि मैं अभी जाता हूँ लेयर में और इफेक्ट्स में, कहीं पे मुझे ब्लर करना है तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन है, आप देख सकते होगे। जौन सा आपको बढ़िया लगे ब्लर वाला, मेरे को भी यही बढ़िया लगता है, मैं इस पर जाऊँगा। आप कोई चीज़ ब्लर करना चाहो, जैसे कि आप अपना फेस ही देख लो, ब्लर करना है मुझे जैसे कि, तो मैं इतना बड़ा ऐसे कर दूँगा, तो इसे छोटा कर दूँगा थोड़ा सा ऐसे, तो फेस पे कर दूँगा, या फिर सर्कल वाला ऑप्शन है इसमें, जैसे कि जाओगे शेप में और यहाँ से सर्कल चूज़ कर लेना। तो फ्रेंड्स मेरा फेस पूरा ब्लर हो चुका है। जो अगर मैं इससे और ब्लर करना चाहूँ, सेटिंग में जाऊँगा, यहाँ पे लिखा होगा इसकी, देखो फ्रेंड्स ये देखो इतना अलग ही कर सकता हूँ मैं इसे, पर इतना नहीं करना आपको, आपको इसे यहाँ पे थोड़ा सा और घटा के यहाँ पे इतना कर देना, चार या पाँच। तो ये देख सकते हो कि मेरी शक्ल बिल्कुल पहचान में नहीं आ रही है Friends. और और भी बढ़ाना चाहो तो और बढ़ा लेना, बिल्कुल भी फिर आएगी ही नहीं। यहाँ से आपको ये जो ऑप्शन सिंबल नज़र आ रहा है देख सकते हो कि वाला जिसे मैं ड्रा करके दिखा रहा हूँ, ये है इन एनिमेशन, देख सकते हो। और जो बीच वाला है वो ओवरऑल एनिमेशन, और यहाँ पे ये वाला ऑप्शन है ये है आउट एनिमेशन। तो यहाँ से आप एनिमेशन भी इसमें क्रिएट कर सकते हो Friends. बढ़िया बढ़िया वीडियो एडिट कर सकते हो आप kinemaster से। अब आप जाओगे जैसे कि अपने वीडियो पे क्लिक करोगे और क्लिप ग्राफिक्स में यहाँ पे नीचे एक होता है, अभी मैं दिखा देता हूँ आपको बैक करके, गेट मोर, इस पर क्लिक कर दोगे Friends, यहाँ से आप ले सकते हो यहाँ से कोई भी बढ़िया बढ़िया इफेक्ट्स। तो जैसे कि मैं अभी यार ले लेता हूँ, मुझे बढ़िया लगा ये वाला, डाउनलोड कर दूंगा। चार आठ पॉइंट चार एम बी का है, डाउनलोड हो रहा है। तो Friends ये हो चुका है इंस्टॉलिंग, ऐसा स्टार्ट चुका है, हो भी गया Friends ये इंस्टॉल हमारे में। तो यहाँ पे एक नया भी आ गया होगा अभी, देख सकते हो फाइनली ग्रेजुएशन। तो देखते हैं इसमें क्या होता है। ये देखो Friends कितना गज अलग ही लुक आ गया इसमें। और ये सेकंड वाला देखना अभी आप, ये देखो Friends अलग ही बिल्कुल बहुत बढ़िया बढ़िया इफेक्ट्स आ गए हैं इसमें, आप देख सकते होगे। और यहाँ से आप गेट मोर में और जाओगे तो बहुत बढ़िया बढ़िया मिल जाएंगे आपको यहाँ से, जैसे कि इंट्रो, इंट्रो वाले, इंट्रो से रिलेटेड है ये, तो मेरे को ये वाला बढ़िया लगा। तो Friends मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ अभी। तो इंस्टॉलिंग हो गई है, मैं जाऊँगा फिर से बैक करूँगा और यहाँ पे एक और भी आ गया होगा फाइनली फन वाला। तो Friends ये देखो बिल्कुल इंट्रो, यहाँ से आप इंट्रो बना सकते हो अपना, जो अगर इंट्रो बनाना चाहो तो गजब गजब इंट्रो आएंगे इसमें, आप देख सकते हो बहुत सारे बढ़िया बढ़िया आए हैं। जैसे कि मुझे वाला बढ़िया लगा, ये देखो Friends अलग ही लुक दे रहे हैं, मतलब पूरे वीडियो में अलग ही लुक। ये देखो Friends कितने बढ़िया बढ़िया हैं, आप लेना चाहो तो ले सकते हो, कितने बढ़िया बढ़िया इफेक्ट्स हैं इसमें। तो मैं इसे भी सिंपली, मेरे से बेकार हो गया ये चीज़, तो मैं हटा दूंगा, फिर से हटा दूंगा, फिर से हटा दूंगा, फिर से हटा दूंगा, तो हट चुका है Friends. आपको ऐसे ही करने हैं Friends सारे के सारे यहाँ पे। अब मैं आपको एक और ऑप्शन बता देता हूँ, ये ओवरले का क्या मतलब है Friends. यहाँ से क्ला-, क्लासिक स्टिकर्स मिल जाते हैं, और गेट मोर पे जाओगे तो यहाँ से आपको बहुत बढ़िया बढ़िया यहाँ पे मिल जाएंगे, ये देख सकते होगे। जैसे कि इफेक्ट्स लगते हैं ना गानों वानों में, तो वो इफेक्ट्स इसमें लग जाएंगे Friends, आप देख सकते हो कितने बढ़िया बढ़िया हैं। तो आपको ऐसे ही लगाने हैं Friends. तो मैंने आपको लगभग लगभग पूरी वीडियो एडिटिंग बता दी है। अब मैम बता देते हैं एक्सपोर्ट कैसे करोगे वीडियो को। यहाँ पे एक सिंबल नज़र आपको, इस पर क्लिक करना है। और जो अगर आपके में एक हज़ार अस्सी का ऑप्शन इनेबल हो होगा, वैसे भी वैसे जो अगर आपका फ़ोन की कैपेसिटी होगी तो होगा, तो इसको फुल रख देना, या फिर आप इसे बिल्कुल लो कर दोगे तो भी वीडियो पे कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी छोटी थी, बीस तीस सेकंड की थी, इसलिए उन्नीस एम बी लिख के आ गए हैं यहाँ पे। तो आपको बिल्कुल लो कर देना Friends. लो कर दोगे तो आपकी वीडियो की क्वालिटी बढ़िया रहेगी और एमबी भी कम रहेगी Friends. इस सेटिंग करोगे तो आपका सस्ते में काम निपट जाएगा। जो अगर फुल रखना चाहो तो फुल भी रख सकते हो भाई, आपकी मर्जी है वो। तो आप फुल रखना चाहो तो रख सकते हो, वरना नहीं रख सकते हो। एक्सपोर्ट कर दोगे तो यहाँ से वीडियो हो रही है हमारी एक्सपोर्ट, तो होने देते हैं सिंपली, इसमें टाइम लगेगा Friends. तो मैंने आपको वैसे भी बता ही दिया कि कैसे एक्सपोर्ट करते हैं वीडियो को। जब एक्सपोर्ट हो जाए Friends, आपको लाइट स्क्रीन बंद नहीं करनी है बिल्कुल भी, या फिर आप बीच से बैक नहीं करोगे जब तक एक्सपोर्ट होगी, वरना दिक्कत आ जाएगी Friends. और वो फाइल भी नहीं डिलीट करोगे जो जो आपने एडिट करी है। आपको कुछ भी नहीं करना है, एक्सपोर्ट हो जाने हो जाने के बाद आपको सब कुछ करना है। तो मैं कैंसिल कर देता हूँ सिंपली, टाइम वेस्ट होगा। आपको ऐसे ही एक्सपोर्ट करना है, मैं भी ऐसे एक्सपोर्ट करता हूँ। और जो अगर Friends आप थोड़ी सी वीडियो एडिट कर पाए और या फिर आपके पापा या फिर मम्मी ने आपको कोई काम बता दिया, या फिर आपको ही कोई काम पड़ गया, या फिर कहीं बाहर जाना पड़ गया, या फिर किसी की कॉल आ गई बीच में ही, तो अब आप सोचोगे यार ये तो बेकार हो गई, मैंने इतनी वीडियो एडिट करी। पर ऐसा कुछ भी नहीं है Friends. यहाँ पे एक प्रोजेक्ट सेव हो जाएगा अनटाइटल्ड तैंतालीस नाम से सेव, जैसे कि मतलब ये तो मेरा तैंतालीस है प्रोजेक्ट, यहाँ पे सेव हो जाएगा। यहाँ पे एडिट वाले पे क्लिक करोगे तो यहाँ से उतने एडिट वाला सब कुछ आ गया, देख सकते हो ये एच डी क्वालिटी में वीडियो भी आ गई हमारी। जो इस पर क्लिक करना है Friends आपको, यहाँ से प्ले भी कर सकते हो, शेयर भी कर सकते हो। देखो यहाँ पे लिखा हुआ, यहाँ से एक्सपोर्ट हो जाएगी वीडियो। शेयर पे क्लिक करते हैं और प्लस करोगे Friends तो डू यू वांट डुप्लीकेट, मतलब डुप्लीकेट बन जाएगी इसकी, तो हमें नहीं करनी। यहाँ से डिलीट करना चाहो तो डिलीट भी कर दोगे यहाँ से आप। तो यहाँ से आपको ऐसे वीडियो करनी है एडिट। अब आपको एक और सेटिंग बता देता हूँ। ये सेटिंग पे क्लिक करोगे, सबसे नीचे जाना है आपको यहाँ पे, और लिखा होगा एडवांस्ड एंड एक्सपीरियंशियल सेटिंग्स। तो यहाँ पे आपको जाना है और लिखना है allow export frame rate up to sixty F P S. आपको इसे इनेबल कर देना है Friends, आपकी इससे वीडियो क्वालिटी और भी बढ़िया हो जाएगी। तो यहाँ पे जैसे कि मैं बैक जाऊँगा अभी और यहाँ पे कर दूँगा वीडियो को एक्सपोर्ट। तो यहाँ पे देख सकते हो कि अब साठ वाला भी ऑप्शन आ गया, तो साठ पे करके वीडियो एक्सपोर्ट करना, तो इससे और भी बढ़िया रहेगा। तो आपको ऐसे करनी है वीडियो एक्सपोर्ट। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को कर देना लाइक, और चैनल पर नया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को कर देना सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि हमारे ऐसे वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिल सकें। तो मिलते हैं अब हम ऐसी ही अगली वीडियो में।